Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Investology.com where you learn investing in detail. दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो हम आपके लिए लेकर आए हैं और एक बिग डिविडेंड रिलेटेड वीडियो। इस वीडियो में हमने एक ऐसी कंपनी लगाई है जिन्होंने अनाउंसमेंट कर दी है बड़ा डिविडेंड, और ये नवंबर महीने का डिविडेंड रहने वाला है। एंड साथ ही साथ इस वीडियो में हम इस कंपनी का क्विक फंडामेंटल एनालिसिस भी करके आपको दिखाएंगे। तो कौन सी है ये company, ex date, record date, end to end information आपको इस वीडियो में जरूर मिलेगी। उम्मीद करता हूं आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखोगे। अगर आप हमारी चैनल पे पहली बार आए हो, आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you so much for watching this video in advance. चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम इस कंपनी का क्विक फंडामेंटल एनालिसिस करके आपको दिखाएंगे। मार्केट कैपिटल की बात करें तो 25,806 करोड़ का टोटल मार्केट कैपिटल है ये कंपनी का। मतलब ये एक स्मॉल कंपनी है, ये एक छोटी कंपनी है, लेकिन ये कंपनी का जो बिजनेस है वो बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल समझा जाता है और प्रॉफिटेबल है। ये कंपनी हेल्थ सेक्टर की है। बात अगर स्टॉक प्राइस की करें, मतलब पी रेशो की बात करें 64.3 है। इंडस्ट्री पी रेशो की बात करें तो 55 है। मतलब ये कंपनी अपने इंडस्ट्री के मुकाबले में महंगी अवेलेबल है, ओवर वैल्यूड है, ओवर प्राइस्ड है। बात अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की करें 25.2% है कि जो कि अच्छा परसेंटेज है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी अच्छा है, 20.4% का है। डिविडेंड यील्ड भी अच्छा है, 0.78% का है। बात अगर फेस वैल्यू की करें तो दस रुपए पर शेयर का है। प्लेज परसेंटेज यहाँ पे कुछ नहीं है, प्रमोटर्स ने कोई भी शेयर्स गिरवी नहीं रखे हैं। रिजर्व्स की बात करें तो 1918 करोड़ का टोटल रिजर्व्स है ये कंपनी का, जो कि एक अच्छा रिजर्व है depending on the market capital. Market capital जितना है उसके हिसाब से कंपनी का रिजर्व्स भी बहुत जबरदस्त है। बात अगर सिक्योर्ड लोन की करें तो कुछ भी नहीं है, जिसकी वजह से डेट इक्विटी रेशियो भी यहाँ पे लो है। और अनसिक्योर्ड लोन की बात करें तो 247 करोड़ है, लेकिन 247 करोड़ को जब कंपेयर किया जाएगा रिजर्व से तो ये एक बहुत ही छोटा लोन है। That is the reason debt to equity ratio भी छोटा है 0.10। बात अगर इंटरेस्ट कवरेज की करें तो 23 टाइम्स ये कंपनी अपना डेट पे कर सकती है एंड डेट फ्री बन सकती है बहुत ही आराम से। ईपीएस की बात करें तो 48.1 रुपी है ये कंपनी का ईपीएस, जो कि बहुत अच्छी चीज है। इस कंपनी का सीपीएम की बात करें तो 3088 रुपीस पर शेयर के हिसाब से this was trading in market. And high की बात करें 3052 वीक्स हाई की बात करें 3600।
है एंड 52 वीक्स लो की बात करें तो 1943 है। तो ये अपने 52 वीक्स हाई के बहुत ज़्यादा नज़दीक है, तो ये बना सकती है। द ओनली नेगेटिव थिंग यहाँ पे जो मुझे दिख रहा है वो है change in promoter holding in the last quarter, minus point six eight percent से प्रमोटर्स ने अपने शेयर्स को डाइल्यूट किया है। कहीं ना कहीं उतना ज़्यादा डाइल्यूशन नहीं है, बट डाइल्यूशन है। 0.68% is very near to 1%, तो कहीं ना कहीं इस पे आपको गौर करने की ज़रूरत है। तो ओवरऑल बात की जाए, फंडामेंटल्स बहुत अच्छे हैं कंपनी के, सब चीज़ अच्छी है, almost everything is very good, only in change in promoter holding जो कि डिक्रीज हुआ है। Rest everything is perfect in terms of key fundamentals. चलिए अब आपके साथ हम इस डिविडेंड की डिटेल्स शेयर करेंगे। डिविडेंड सिक्स रुपीज पर शेयर के हिसाब से ये कंपनी ने अनाउंस किया है। ये एक हेल्थ सेक्टर कंपनी है, जैसे कि मैंने पहले भी कहा। फिफ्थ नवंबर एक्स डेट रखी गई है, फिफ्थ नवंबर ही Record Date भी यहाँ पे रखी गई है। Stock price is already told you 3088 rupees per share के हिसाब से this was trading in the market and the name of the company is Dr. Lal PathLabs Ltd, very renowned company, health sector है, टेस्ट्स करते हैं, बहुत ही जबरदस्त प्रॉफिटेबल बिजनेस इनका माना जाता है एंड बहुत ही रिनाउंड कंपनी है। लैब इनका बहुत जबरदस्त है और ये टेस्ट्स भी बहुत ऑल ओवर इंडिया में करते हैं। Thank you so much for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, comment भी कर सकते हो। Please please subscribe to our YouTube channel, साथ ही साथ press the bell icon notification ताकि आपको मिलती रहे ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले सबसे fast. Thank you so much for watching this video once again.